शार्दा नदी का जल स्तर बढ़ने से गाउं में पहुचा बार का पानी जनपद लखीम पुर्खिरी ब्लॉक बिजवा शेत्र में शार्दा नदी के तट बन दिये गाउं में शार्दा नदी का जल स्तर बढ़ने से गाउं में पानी भरने लगा है जिससे ग्रामीनों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है नदी के किनारे की सारी फसले जल मगन हो गई है ब्लोक बिजवा शेत्र के गाउं रेवती पुर्वा में भी शारदा नदी का जल सरबढ़ने से गामिनों को बहुत मुश्किलों कर सामना करना पड़ता है रेवती पुर्वा, निवासी, राकेश कुमार ने बताया कि हमारे गाउं रेवती पुर्वा में 4-5 दिनों से पानी भरा हुआ है हम लोगों की सारी फसले डूबी हुई हैं हम लोगों को गाउं से निकलने के लिए गाउं से रोड तक जो जल मगन है काफी पानी पार करना पड़ता है खत्रा भी बना रहता है ग्रामिनों ने कहा कि हम लोग काफी डरे हुए हैं 2400 घंटे खत्रा बना रहता है शासन प्रिशासन से भी अभी तक किसी प्रकार की कोई सुधा या मदद नहीं मिली है कोई अधिकारी हम लोगों की सूध लेने नहीं आया है गाउं की राकेश कुमार मुन्ना लाल राम की सोर आधी लोग मोजूद रहे यह पानी भरा हुआ है आपके गाउं में हितने दुन नहीं है नहीं है तो अगाउं के चारो तरफ पानी भरा हुए है कितने पानी बराद दर दर हमें बड़ा हैं, लग्मक्ता सबहरां दवर हुए जात्री है अगया है वह निए झालग में अगया है वह फडले जो आप जोगी करते में तन्होंचत में भड़ जाद कर दोड़ां जात जोगी है यहां पर बाढ़ाने से आप डिक्कत यहां तो पानी घरों में घरा हुआ है अब आप अपाई देख रहें सामने तब है तो हरा गोर्टा कहा भी तकार के तरफ से कोई कार भाई नहीं है हमेरे हैं कोई कार भी नहीं है कोई चक्रने नहीं है कभब नहीं है अच्छा सासन प्रसासन की तरफ से अभी कोई है नहीं है नहीं है